तो यह देखो रिंग की मक्कार, यहाँ पर मेरी लिमिट को आख तक काई इसने एक्टिव नहीं किया, छे महने हो चुके है, मैं छे महने से ही रिंग की लिमिट को यूज नहीं कर पा रहा हूँ, शिर्फ 99 रुपए को लेकि इसने मेरे साथ बहुत बड़ा धोका किया, आज मैं आपको बताने माला हूँ कि रिंग ने मेरे साथ ऐसा क्या फ्रॉड किया, दोस्तों, यहाँ पर फ्रॉड कोई ज्यादा बड़ा नहीं कराए, बात सिर्फ 99 रुपए की है, ठीक है, 99 रुपए की बात नहीं है, बात है बात की, कि इन्होंने अपनी बात को पूरा नहीं किया, इसी बज़ए से मेरे को इतना गुसा आया कि मैंने आज तक का इनका 99 रुपए का पेमेंट नहीं किया, 99 रुपए पर इन्होंने अपनी और दिखा दी, दोस्तों, 99 रुपए बड़ी चीज नहीं होती है, मैं इसका पे कर सकता था, लेकिन यहाँ पर इनकी जो प्रमत क्या है, पूरी सच्राइब क्या है, हकीकत सबको बताऊंगा, और दोस्तों, यहां पर आपको यह बताऊंगा, कि इससे लोन लेना ठीक है या नहीं है, वीडियो के आखर ही बताऊंगा, और अगर आपने इसका रुपए मेंट नहीं किया, तो आपके साथ क्या-क्य और यह कर सकता है, जैसे मेरे साथ फ्रॉड किया, तो मेरे साथ क्या-क्या हुआ, मतलब निनानी ब्लेकर इप्रमेंट ने किया, तो इनकी एजंटों ने क्या-क्या किया मेरे साथ, सब कूंदेल से बताऊंगा, तो एक काम कर दो, हमेशा की तरह चैनल को सब्सक्राइब कर प्रेस कर दो ताकि मेरी किसी भी यूटीफिक एसान आपको समय से मिल सकें और साथ में टेलिगम चैनल को जोइन कर सकते हैं यहां पर यहां पर यहां पर चीज और भी देख रहे होगे ओवर डियू से इसका जो है पेमेंट कर दीजिए देखिए व्यू डिटेल्स पर क्लिक करेंगे तो यहां पर देखिए इस तरह से पूरा यह लेट फी भी लिखके आ रही है ठीक है अधर अमाउंट का मतलब है कि अगर माली निन्नानमी रुपय मैं नहीं चुगाना जाता हूं अपने इसाफ से में केवल 50 रुपय है यहां पर केवल इसका अमाउंट जो है पेगरना चा रहता हूं तो मेरी जो लिमिट है वो एक्टिव हो जाएगी फिलाल यहां पर चेक कर सकते हैं कि मैंने यहां पर इनका 90 रुपय का पेमेंट रोक रखा हुआ है अब मैंने रोका क्यों है यही तो वज़ए है कि अब देखिए मैं आपको अपने यह हिस्ट्री में जाकर दि चुका दे तो आपको बहुती जो भी इनका नॉर्मल चार्जिस होते हैं वो लगते हैं जैसे मैंने इनसे 100 रुपय लिए थे तो पन्ना दिन के अंदर अंदर अगर में चुका देता जैसे 26 माई को मने लिए थे तो करीब 9 जून की आसमा अगर में चुका था अगर 15 दिन आप 27 में जोड़ेंगे तो 9 जून की आत्वाद वैठेगा 9 जून 8 जून तो मुझे केवल 111 रुपय का ही मुझे यहां पर पे पेमिंट करना होता इनका मुझे सर्वीस फीज की जो भी था यह ले ले लेते कोई रिकत नहीं यह मुझे नहीं हड़ता है इनका हक है पैसे म सब्सक्राइब तो 111 रुपय में मेरा पुरा रिपेमेंट हो जाता है मेरे को 15 दिन से उपर हो गया ठीक है मेरे नहीं ठीक कर दिए 211 रुपय 100 रुपय एकदम बढ़ा दिए कोई बात नहीं मेरे पास इनके जो भी कस्ट्टमर एजन्ट होते है ना 15 दिन वाद माद 111 या कहा कर दिया कोई इनका फिर से चॉह सोगार को आता है जैसी कि आप देख पार हो गए प्रीप दोड़ी कर दो तो उस दिन से पंदा दिन के अंदर अंदर आपको इनका पेमेंट करना होगा तो आपको नॉर्मल के जो चार्ज से पो लगेंगे जैसे 100 पे लिए तो 111 रुपए का आपको पेमेंट करना पड़ेगा, ठीक है, कोई ली दिक्कत नहीं है, हटता नहीं है हमको, 11 रुपए ले 111 आपने करा था, एक दम 211 कर दिया, 100 रुपए आपने और बढ़ा दिये, ठीक है, तो यार मैं तो 111 ही करूँगा, मैंने असली बोला, तो उन्होंने का ठीक है सर आपको हो जाएगा, आइसा करते हैं, जो उपर का पेमेंट है ना, हम पूरा छोड़ते हैं, वो आपको ड कर दे रहे हैं, मैंने चलो, ठीक है, मैंने क्या किया, 14 तारीख को 3.9 पे इनके 111 रुपए जो बन रहे थे, आए दे के, वो मैंने इतकी पेमेंट कर दी, मैंने का, 9 रुपए का जो बागी को उपर का, वो तो डिसकाट होई जाएगा, फेम आपनी लिमिंट को यूज कर पाऊंगा, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन इनकी मकारी देखिए, इन्होंने क्या किया, मेरे पास कॉल आया था, सब कुछ रिकॉर्डिंग वज़़ा, सब कुछ पढ़ लिखके आ रहा था, ठीक है, इनके बंदे ने मुझे कॉल किया, बोले, एक काम करो सर, 111 का रिपेमेंट कर दो, बाग की 99 में जो बच जाएगा, वो आपको डिसकॉर्ड जाएगा, वो जो है, वो खत्म हो जाएगा, कोई रिक्कत नहीं है, आप अपनी लिमिंट को यूज बोले, जितना आपका पहले काईदेवाला बंदा था, वो ही कर दो, मैंने क्या कर रहा, इन्होंने क्या का, ओन कॉल पी, एक काम करो, इस पर जाओ, अधर रमांट पर जाओ, 111 टाइप करो, नीचे चूज पेमेंट मेंट पर क्लिक करके इसका पेमेंट कर दो, मैंने कर दि मेरी जो लिमिट है, वो ऐसे केसी बिलोग रही, और 14 जून से लेकर और आ तक का रिकॉर्ड़ चे महने हो गए, आप खुद देगरो, स्कीन पर छे महने दिखा रहा है, एक सो क्या सी दिन कब्ड़ हो चुके है, मैंने आभी तक इनका पेमेंट नहीं कर दो, इन्होंने इत मुझे कहा जाते हैं कि भई आम विश्काउंट देपाएंगा, तो पूरा ही कर देता है, मुझे क्या दिखता थी, मैंने तब से रिंग को हमेसा यूज करना बंद कर दिया, हमेसा यहीं बोलता है, रिंग को यूज मत करो, मत करो, और ये बात में आज ये चाहेंगे रिंग करूँगा, मेरी लिमिट ये एक्टिव नहीं होगी, देखिए, पेना यूज रिंग लिमिट, मुझे यूज ही नहीं करना है, एक सुट कैस दिन में होगा है, और ये एक साल हो जाए, दो साल में, मैं नहीं रूपर पेई नहीं करूँगा, अपनी इन्होंने आउका दिख जो मुझे लीगल तरीके बात करनी थी, मैंने बोला, ठीक है, वो आता हो, नहीं कौन नहीं आई है, और उसके लावा, कोई दिक्कत नहीं होगी है, मैं यूज नहीं करता हूँ, रही बात आप की, भईया, आप यूज कर रहे हो रिंग को, नहीं कर रहे हो, वो आप देख मैं तो कहूँगा कि इसको बिल्कुल खत्म ही कर दो, पैसा लिया है, चुका दो और भग लो यहां से, बनाई है, आपको सभी खराब करते ही, ठीक है, दूशरा, यहाँ पे अगर आप रिंग का रिंग करते हो, तो क्या होगा, सबसे बड़ा कोशन ही होता, दोस्तों देख करेंगे, यह बहुत निश्चित है, एहसाफते में कहना हूँ, ठीक है, तो रिंग से लोन लिया है, चुगा आदे, खतम करें, और पल्ला जाड़ने, और अगर पैसा नहीं है, तो इनके एजेंट आ सकते हैं, मैं किलियर बोलना हूँ, कि इस तो खेर नहीं करेंगी इतनी कर सकते हैं, इस बात को समय लेजिए, कॉल बेगरा भी कर सकते हैं, लेकि एज़न दो घर पे आती हैं, 100 रुपया, 200 रुपय के लिए के भी आ जाते हैं, तो मेरे साथ क्या कहानी थी, मैंने बता दिया, और ऐसी कहानी अगर आपके साथ भी हुए, रिंग में क्या धोका क्य होंगे, बिलता को इसी नेक्ट वीडियो में तक तक के लिए जाए हैं, मतने मातरम सत्मेब जायते